खुद को नरग का राजा समझती है लड़की, यू तो है पढ़ी लिखी एंजिनियर, पर हिला हुआ है पूरा सिस्टम, डॉट, वोमन थिंक्स हर सेल्फ आस डैवल, लड़की यू तो काफी पढ़ी लिखी है और एरोस्पेस एंजिनियर है लेकिन उसके शरी में एक डेवि ल्यानी नरग का राजा समझता है, वैसे ही रियल लाइफ में भी एक लड़की के साथ हो रहा है, लड़की खुद को पाताल में रहने वाला नरग का राजा मानने लगी है, इसकी वज़ह से न सिर्फ उसे ही दिक्कत हो रही है बलकि उसके इलाज में भी परिशानी होती है आपने कई बार ऐसी कहानिया सुनी होंगी कि किसी के सिर पर आत्मा का आवास है या फिर वो बैठे बैठे भूत पर रेत कासा आया होने जैसी हरकते करता है। आपके भीमन में अगर सवाल उठता है कि वाकई ये कहानिया सच होती है या फिर जूट तो हम आपको एक लड़की की कहानी सुनाते हैं। जो खुद को बैठे बिठाए कभी डेविल तो कभी दूसरी महिला समझने लगती है। खुद को बैठे बैठे समझने लगती है डेविल। मिरर की रिपोर्ट के मुताबिक जेनिफर डुमारसिक, जेनिफर ड्यो मेरिक नाम की लड़की 33 साल की है और उसे समस्या ये है कि वो खुद को नरक का राजा समझती है। जेनिफर जब खुद को डेविल मानती है, तो वो उसकी सारी भावनाओं को ब्लॉक कर देता है। कई बार थेरपी के दोरान भी डेविल उसके सिर पर सवार हो जाता है। ये उसकी आदधाश्त के लिए मुश्किल बन चुका है लेकिन वो इसका कुछ भी नहीं कर सकती लड़की की है कुल सेवन परसनालिटीज। जे निफर के शरीर में सिर्प डेविल ही नहीं बलकी कुल सेवन परसनालिटीज रहती है। उसे मल्टिपल परसनालिटी डिसॉडर है, जिसकी वज़ा से उसके शरीर में अलग-अलग लोगों का कबजा हो जाता है। वो कभी खुद को 19 साल की एना, कभी 33 साल का जैस, कभी 22 साल की पेजली, कभी 22 साल का रोवन, कभी 38 साल का स्टीवन तो कभी नरक का राजा समझने लगती है। इन में से कुछ परसनालिटी की उसे आदत पढ़ चुकी है तो कुछ से वो तंग हो जाती है। धन्यवाद मित्रों